राजा जी के ऊपर एक बात हो जाए। हमारे राजा जी का एक और कारनामा आपको बताऊँ। <laughs> पिछले हफ़्ते
अब क्या अब क्या
पिछले हफ़्ते कॉलर आए थे, पता नहीं आप थे उस वक्त के नहीं। वो कह रहे थे यार राजा भाई के बारे में राजा भाई ने ना ये ये लिखा हुआ अपने एक जगह पे ना लिखा हुआ था उनके बारे में ये। तो मैंने आपको कहानी सुनाई थी कि राजा राजा जी जो है ना असल में ड्रामेबाज है, फ्रॉडी हैं। एक किसी ने Twitter का एक अकाउंट भी बनाया हुआ, रा, राजा ने ये भी इल्ज़ाम लगाया कि ये हारिस है असल में। अड्डा वेला मैं कि एक फेक अकाउंट बनाऊँगा, वो एक अजीब मोटा सा बुनियान में एक बंदा बैठा हुआ है, ऊपर राजे की उसने फ़ोटो लगाई हुई है, सूट कर रही है राजा जी के ऊपर, उसको ऊपर लिखा हुआ उसने फ्रॉडिया, पता नहीं समथिंग फ्रॉडिया। तो वो राजा जी ना हैं वैसे फ्रॉडी पक्के, you know like I I this is why I have never had any respect for this guy, क्योंकि एक तो झूठा भी है और फ्रॉडिया भी है।
हाँ।
मैंने कहानी आपको सुनाई थी Twitter स्पेसेस में, वो क्या इमरान खान कहते हैं, अल्लाह अल हक है, अल्लाह ने सच्चा साबित कर दिया मुझे।
हुँ।
<laughs> राजा जी Twitter स्पेस पे बैठे हुए, किसी ने कहा, वो कोई खातून थी, उन्होंने कहा आप इतने बड़े मजहबी स्कॉलर हैं, आगे से दांत निकाल रहा है। वो कहे ओ नहीं भाई मैं स्कॉलर नहीं हूँ, मैं एक छोटा मोटा सा एक्टिविस्ट हूँ, एक मैं you know कोई कोई बहाना बंदा मार देता है, थोड़ी सी ह्यूमिलिटी बंदा अपने अंदर पैदा कर लेता है।
अच्छा।
नहीं बैठा हुआ, मैं समझा पहली दफा मैं समझा शायद वो इंटरप्ट नहीं करना चाह रहे होंगे तो इसलिए ठीक है। तो वो दूसरी दफा भी उसने कहा, उसने फिर भी नहीं उसको करेक्ट किया। मैं कहा अच्छा चलो ठीक है, इसके पास इस बहाना एक होगा कि यार मैंने इंटरप्ट करना चाह रहा था, तो ओके ओके फाइन। तो पिछले हफ्ते एक कॉलर आए, उन्होंने बताया कि राजा जी फेमस बायोलॉजिस्ट है।
हुँ।
अच्छा बायोलॉजिस्ट भी नहीं, फेमस बायोलॉजिस्ट है। <laughs> मैं कहा हैं फेमस बायोलॉजिस्ट, ये क्या चक्कर है?
हाँ।
मैं मैं कहा अच्छा हो तो सकता है क्योंकि राजा है तो फ्रॉडी ही, क्योंकि आपको पता है जब आपको कहीं पे बुलाया जाता है, किसी इवेंट में बुलाया जाता है, तो आपसे पूछ लेते होते हैं कि यार हम आपके बारे में क्या लिखें, आपका क्या इंट्रोडक्शन दें। अब राजा बेचारा क्या लिखेगा कि मोटिवेशनल स्पीकर, एमबीए, अच्छा तो आपकी मार्केटिंग तो हमारी कॉन्फ्रेंस नहीं है। <laughs> तो हमने तो आपको बुलाना है एथिज्म के चक्कर में, तो क्या लिखें। तो उन्होंने उस, मैं ये भी हुस, डेढ़ टन हुस्ने ज़न <laughs> रख के ये कहने के लिए तैयार हूं कि ये ऐसा हो सकता है कि उन्होंने उन्होंने खुद ही बना दिया राजा जी के ना देख के उन्होंने खुद ही बना दिया होगा कि यार वो गालिब ने धुलाई की थी ना इनकी बायोलॉजी के ऊपर।
उन्होंने खुद ही बनाया। नहीं, मे मेरा लेकिन उसमें फिर कोई मसला ना।
ये कह रहे थे डेढ़ टन हुस्न ज़न रख के हम ये कह देते हैं कि जब वो लोग आपसे पूछते हैं ना किसी पे सेमिनार में इनवाइट करते हैं तो आपसे पूछते हैं आपको हम कैसे इंट्रोड्यूस कराएं, तो मेरा मोस्टली लिखा होता है कि Haris Sultan ex Muslim atheist activist है, ऑथर ऑफ अ बुक है, बस। हाँ? कोई नहीं आगे लगा देता, कह दो कि फेमस इंटेलेक्चुअल फ्रॉम पाकिस्तान।
हाँ।
डॉक्टर पाकिस्तान में इसको लोग ऐसी मज़ाक में प्रोफेसर प्रोफेसर कहते हैं। कभी नहीं ऐसा कहा। तो राजा साहब को पता नहीं उन्होंने पूछा होगा फिर डेटा में
और इसमें एक और बात नोट करने की है अ, अगर कोई कह भी दे अगर कोई आपको इस तरह का इंट्रोडक्शन लगा के कह भी दे और आपको दिखाए तो आपका सबसे पहला काम ये होगा भाई इसको चेंज करो, इसको ठीक करो।
हाँ। वो आपको मुझे याद आया, आपको हमने मुफ्ती स्टोइक कहना शुरू कर दिया था तो आपने कहा ना मुझे ये ना कहो क्योंकि लोग सचमुच में ये समझ जाएँगे कि शायद मैं एक्स मुफ्ती हूँ या मुफ्ती हूँ। हमने इसलिए आपको मुफ्ती स्टोइक कहना छोड़ दिया।
हाँ, बिल
तो हमारे राजा जी राजा जी के पोस्टर छप गए। ठीक है? राजा जी के पोस्टर छप गए call for papers one day international conference Islam science and atheism ठीक है जी? इसको बड़ा कर लेते हैं। और जी इसमें कोई गोरे भी हैं ऑब्वियसली वो लाहौर में उन्होंने तो बेचारों ने नहीं आना था मेरा ख्याल शायद ये ऑनलाइन ही होगा। तो हमारे राजा जी के साथ क्या लिखा हुआ है? ये मेरे Twitter के, के ऊपर आप जाके देख सकते हैं। नीचे लिखा हुआ है फेमस बायोलॉजिस्ट फेमस और बायोलॉजिस्ट भी नहीं फेमस बायोलॉजिस्ट मतलब मुझे वो मामू फ्रॉडिया मामू पार्टी आपने कहा क्यों नहीं भाई कि ये इसको ठीक करो भाई मैं कोई फेमस बायोलॉजिस्ट नहीं हूँ।
हाँ।
तो ये वही काम है कि
हाँ, मैं तो बायोलॉजिस्ट नहीं हूँ तो फेमस कहाँ से हो गया।
<laughs> तो ये हमारे पाकिस्तान में ऐसी टर्म्स फेंकी जाती है। अब इसका बहाना राजे ने यही मार देने देखो मुझे तो पता नहीं चला ये किसी ने उन्होंने अपने वो मेरी डिबेट देखी उन्होंने तो वो मैंने इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दी कि लोग समझे कि शायद मैं बायोलॉजिस्ट हूँ। <laughs> वो वो जिसने देखा ना अगर वो डिबेट
ये तो ये तो उन्होंने समझ लिया अपने अपने तौर पे कि आप बायोलॉजिस्ट हैं। ये कैसे समझे कि फेमस भी हैं?
<laughs> फेमस तो हुए ही आप इस डिबेट की वजह से। वो गालिब अल्लाह भला करे गालिब का गालिब ने आपको फेमस कर दिया उससे पहले तो आपको कोई जानता भी नहीं था कोई सुनता भी नहीं था आपको। तो, तो ये, राजा बहुत शरारती हो तुम बहुत। राजा जी असल में फुल हमारे दो नंबर किस्म के राजा जी हैं। बल्कि एक और चीज मैं आपको दिखानी थी कि डिबेट का अक्सर डिबेट एक परफॉर्मेंस होती है। मैं फिर चैलेंज भेज रहा हूँ अपने पाकिस्तान के तमाम उलमाओं को मौलवियों को फेमस बायोलॉजिस्ट और फिजिसिस्ट को आईटी स्पेशलिस्ट को फेमस या इनफेमस या कोई भी नहीं नहीं कोई भी नहीं थोड़ा it should be worth my time. तो आप आए मेरे से इस्लाम के ऊपर इखलाकियात के ऊपर मेरे से डिबेट करें क्योंकि पिछला मुझे बड़ा मजा आया। उस डिबेट का एक फीडबैक एक बंदे ने बड़ी लंबी चौड़ी मुझे ईमेल भेजी स्टोरी भाई आ, फिर मैंने उसको दोबारा उससे मैंने कंफर्म भी किया बाद में कि क्योंकि मुझे something that didn't make sense.
अच्छा। हुँ।
तो ईमेल आई ये तो एक इन्होंने मेरा ख्याल एक या दो इन्होंने मुसलमान किए हैं आज तक, जिसे कलमे पढ़वा के इनकी आँसू टप टप बह रहे होते हैं। मुझे तो मैं तो अपना Instagram चेक नहीं करता, उसके अंदर बहुत सारी पड़ी होती हैं। मैं अपने ईमेल भी बड़े कम कम चेक करता हूँ, तो मेरे तो बहुत सारे, मैं इंग्लिश के शो में मेरा एक, मेरी एक प्लेलिस्ट थी लव लेटर्स फ्रॉम मुस्लिम्स, उसके अंदर खतूत होते थे लोगों के, कोई, कोई मेरा ख्याल कोई बीसियों के करीब वो खतूत मैं पढ़ चुका हूँ। उससे पहले मेरा जो फेसबुक का अकाउंट था वो डिलीट हो गया, उसके अंदर तकरीबन कोई हजार से ऊपर मैसेजेस थे लोगों के, जो जिन्होंने, मैं ये नहीं कहता उन्होंने मेरी बात सुन के, वो कलेक्टिव एफर्ट होती है, एपी को सुन लिया, मास्टर अरब को सुन लिया, वगैरह वगैरह। लेकिन यहाँ पे देखें, ये भाई ने ईमेल भेजी, इन्होंने कहा हारिस भाई I hope you are doing well, मैंने आपको पहली दफा अब्बास हैदर के चैनल पे देखा जब आप कैसर राजे से डिबेट कर रहे थे। पहले मैंने आपका जो व्यू पॉइंट सुना इस्लामिक मोरालिटी पे, तो मुझे बड़ा धचका लगा, धचका लगा। फिर मैंने जो राजा जी के जो जवाबात देखे कि नहीं नहीं इसमें अभी कहाँ है, इसके अंदर तो ये मतलब ही नहीं है, ये तो आपने खुद ही बना लिया है। हारिस भाई आप मुफ्ती तकी उस्मानी, अल जलालैन, इब्न कसीर, मौदूदी के हवाले दे रहे हैं, लेकिन राजा जी रेटरिक दे रहे हैं। नहीं नहीं, मैं सारे गए भाड़ में, मैं बताता हूँ। तो एनीवे, तो वो अपील नहीं किया उसको। तो उसने कहा was not impressive and I was expecting better answers from him. Better answer उसे क्या देना, वो बेचारा फेमस फेमस इस्लामिक स्कॉलर तो नहीं है, वो तो फेमस बायोलॉजिस्ट है। <laughs> बायोलॉजिस्ट ही डाल है, ठीक है। अच्छा, तो फिर मैंने आपकी डिबेट के बाद और डिबेट्स देखी, जैसे जवाद हाशमी से मेरी कन्वर्सेशन देखी है, कीके चू से, मुफ्ती उथमान से, और इवन हमजा अली अब्बासी से भी। There were lot of questions in my mind, मैं जहन में बहुत सारे सवालात आ रहे थे जिसका मुझे जवाब नहीं मिल रहा था। और, और फिर मैंने अपनी सोसाइटी का जो बिहेवियर देखा वो भी बड़ा खराब है, जिसने मशाल खान को मारा, तो यानी ये सवालात लोगों के जहन में आते हैं। फिर मैंने अपने आप से पूछा और फिर मैंने स्टडी की, फिर मैंने आपकी किताब पढ़ी, उसने मेरी किताब भी पढ़ ली इतने दिनों में, द कर्स ऑफ गॉड। और कहता और अब मैं द गॉड डिल्यूजन पढ़ रहा हूँ, और अब मुझे यकीन हो गया कि ये ड्रामा है सिर्फ मजहब। अच्छा, अब देखें जी क्या हुआ। फिर कहता मैं आपसे पास तो नहीं आया, मैंने आपकी और वीडियोस वगैरह देखी बहरहाल, तो राजा जी की स्ट्रीम में वो चला गया। राजा भाई जहां पे लोगों को चैलेंज कर रहे होते हैं ना, आओ बात करो मेरे से, बात करो, तो जब कोई लोग जाते हैं बहुत सारे तो उनको ये चुप चुपा के भगा देते हैं, ऊपर से चार पांच पड़ जाते हैं। तो एनीवे, तो लड़का ये गया उधर, कहता मैंने उससे सवाल पूछा, मैं छोटी बच्चियों की शादी, गुलामी और बीवी की पिटाई पे। उसने कहा पहले तो उसे जवाब दो दे दिए, लेकिन वाइफ बीटिंग में फिर उसे गप मारी होगी ना, क्या करें, विच वर रॉन्ग। उसने कहा पहले दो सवाल भी गलत थे, which were wrong, but I did not argue. उसने कहा मैं ज्यादा बहस नहीं की क्योंकि मैं यहाँ पे अपने लोगों में पकड़ा जाऊंगा, पहचाना जाऊंगा तो देखें प्रॉब्लम हो जाएगी। लेकिन फिर उसने मुझे निकाल दिया स्ट्रीम से। And when I asked him that when you justify the wife beating, it leads to domestic violence. जो it leads to domestic violence. वो कहता जी डिफरेंट सतह हैं, लेवल्स हैं। गुस्से में आके नहीं मारना, जरा you know discipline के तौर पे मारना। यानी ये शुगर कोट जितना मर्जी कर लो, है ये खाची की खाची। तो ये इस चीज को डिफेंड करते हैं इस तरह के, जो बड़ा अपनी तरह से लिबरल भी बनता है ना, ये लिबरल नहीं, जो बड़ा अपनी तरह से सॉफ्ट वर्जन ऑफ इस्लाम भी लेके आगे चलना चाहता, वो भी बीवी की पिटाई से जान नहीं छुड़ा सकता। तो एनीवे, तो इसने कहा, तो ये लड़का जो है, ये डिबेट के बाद इस लड़के को मेरा पता चला। तो ये खैर I am sure कि this is just one of many. मुझे के चू के बाद भी बहुत सारी ईमेलें आई थी लोगों की, क्योंकि ये, ये तो इनके पास तो एक ही चीज है ना जो जो कि झूठी है, ओए एथियस्ट तुम लोग अपनी बहन भाइयों के साथ सेक्स करना चाहते हो, इनके पास यही है, बहन भाई। और, और ये भी गलत है। हाँ, मैं आपको दस चीजें बता भी दूं, बताए भी और बता भी दूं कि उसमें उसकी कोई गुंजाइश नहीं है। तो इसके अलावा इनके पास कुछ नहीं। इनकी कुरान के अंदर, हदीसों के अंदर क्या लिखा हुआ, उसको ये ट्रक के नीचे इनको फेंकना पड़ता है। तो वो, और दूसरी बात जो हमने की थी कि जो एथियस्टों के बारे में तो उनके गंदे ख्यालात होंगे ना, वो ये तो एथियस्ट हैं, ये तो बैन, लेकिन जब उनको अपनी इस्लाम के बारे में चीजें पता चलती हैं तब वो परेशान हो जाते हैं। तब वो कहते हैं यार ये क्या गंद लिखा हुआ है अंदर, मैं तो समझता था बड़ा अच्छा प्यारा मजहब है हमारा। तो ये राजे जी इस तरह के डिबेट्स, मुझे तो इस डिबेट के बाद यानी मुझे सही एक मजा आया इस डिबेट का। मैं तो चाहूंगा और लोग भी आए, चाहे आप मुफ्ती आए, उलमाए कराइम हो या उलमाए कराम हो या आप आलिम हो या आप आम मौलवी हो, डिबेट करें हमारे साथ, आके बात करें, मजा आएगा। प्रॉपर तरीके से डिबेट होगी, मुनसिफ तरीके से, मुनसिफ बंदा बीच में बिठाएंगे। इन्होंने अच्छा उसको बेचारे अब्बास हैदर को भी डरा के भगा दिया उस बेचारे को। I hope के he is not disheartened by all this, क्योंकि जब ये जब ये इसकी चित्रोल हुई है तो इसने कहा चलो जी किसके ऊपर कीड़ा मारूं, इसने जी उसके ऊपर फेंक दिया सारा मलबा उसके, और फिर बाद में झूठे मुंह माफिया भी मांगी इन्होंने। तो ये इनका हाल है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिए, Patron बनिए, या फिर आप मुझे बाय मी या कॉफ़ी में भी सपोर्ट कर सकते हैं।